हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel HP Study Hub में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं JOA IT PostCode 817 का Mock Test 17। तो आज तक हम 16 मॉक टेस्ट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जिन भी दोस्तों ने वो नहीं देखे हैं वो कृपया करके हमारे चैनल में जाएं, प्लेलिस्ट में जाएं, सभी लेक्चर्स देखें और अपना नॉलेज गेन करें। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। तो फ्रेंड्स ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने। ग्राम दर्शन का शुभ आरंभ किसके द्वारा किया गया? चार option, option number A Gujarat, B Assam, option C Odisha and option D Haryana. तो फ्रेंड्स ग्राम दर्शन का शुभ आरंभ किया गया हरियाणा के द्वारा और इसकी घोषणा की वहाँ के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू। तो ये रहा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने। किस राज्य ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम के पहले चरण का शुभारंभ किया? चार options, option A Gujarat, option B Tamil Nadu, option C Karnataka और ऑप्शन नंबर डी मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। और कार्यक्रम की शुरुआत केंद्र के भारत नेट परियोजना के तहत की गई, जिसकी एम है ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक कल्याण के लिए टेक्नोलॉजी का मैक्सिमम यूज़ करना। तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने, भारत के प्रीमियम कपास का नया ब्रांड नाम क्या है? चार options, option A Komal, option B Shakti, option C Kasturi and option D Kumkum. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option C Kasturi. Next question, question number four आपके सामने, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए अक्टूबर दो, option B October four and option C October eight and option D October fifteen. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number C October eight. I hope सभी ने ये अटेम्प्ट कर लिया होगा। और हाँ बता दूं फ्रेंड्स, भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जा रहा है उन्नीस सौ बत्तीस से लेकर, तो फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ बत्तीस को मनाया गया था और जिसका नाम रखा गया था रॉयल इंडियन एयरफोर्स और इसे भारतीय नाम इंडियन एयरफोर्स दिया गया नाइनटीन फिफ्टी में। तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का पहला उन्नत विनिर्माण केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? फर्स्ट एडवांस मैन्युफैक्चरिंग हब। चार options, option number A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Karnataka and option D Telangana. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु में, जो कि स्थापित किया जाएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और गाइडेंस के द्वारा। Next question, question number six, Rajeshwar Rao ने खालिस्तान के लिए नए उपराज्यपाल को नियुक्त किया गया है। राजेश्वर राव आपने बताना है कहाँ के नए रा-, उपराज्यपाल नियुक्त किए गए। चार options, option number A SBI, option B RBI, option C NABARD and option D none of these. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा आरबीआई। तो आरबीआई के वो नए डिप्टी गवर्नर नियुक्त किए गए। Next question, question number seven, हाल ही में किस देश के साथ भारत ने artificial intelligence, five G, critical information infrastructure में सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए? चार option, option number A Russia, B China, C USA and option D Japan. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number D Japan. Next question, question number eight आपके सामने, सिरकोन हाइपरसोनिक मिसाइल कहाँ की है? Option number A China, option B USA, option C Australia और ऑप्शन डी रशिया। तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी रशिया की। ये एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि मैक्सिमम डिस्कस डिस्टेंस कवर करती है 450 किलोमीटर का और हायर अल्टीट्यूड मैक्सिमम ये जा सकती है 28 किलोमीटर तक। Next question, question number 9, India post payments bank के एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया? Option number A J Venkataramu, option B Suresh Sethi, option C Vinod Khanna and option B Abidullah Hesh. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number A J Venkataramu. तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 10, अश्विनी कुमार जिनका कि हाल ही में निधन हो गया, वह किस चीज़ से जुड़े हुए हैं? Option A former governor of Manipur, option B former governor of Nagaland, option C ex CBI director and option D all of the above. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number D all of the above. तो वो फॉर्मर गवर्नर रहे हैं मणिपुर के भी और नागालैंड के भी और एक्स सीबीआई डायरेक्टर भी वो रह चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का option number D right answer रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। द क्वालिटेटिव और quantitative attribute of variable or set of variables is termed as option A data, option B information, option C both of above and option D none of above. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number A data. Next question, question number 12, ये रहा आपके सामने। Main storage is also called option A accumulator, option B control unit, option C register unit and option number D memory. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी मेमोरी। बहुत ही आसान ऑप्शन है, आई होप आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने, which of the following are considered to be video component. Video component किन किन को कंसीडर किया जाता है? Option A resolution, B colour depth, option C refresh rate and option D all of the above. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number D all of above. Next question, question number 14 आपके सामने, for what Antikythera was used. Antikythera को किस चीज़ के लिए यूज किया गया? Option number A for counting, option B for calculating tax collection, option C for calculating astronomical positions and option D for calculating firing weapons. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number C for calculating astronomical positions. Next question, memory unit is one part of option A input device, option B control unit, option C output device and option D central processing unit. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड राइट आंसर रहेगा option number D central processing unit. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 16, microprocessors can be used to make. Microprocessors को किस लिए यूज किया जाता है? ऑप्शन ए कंप्यूटर बनाने के लिए, ऑप्शन बी डिजिटल सिस्टम्स में, ऑप्शन सी कैलकुलेटर्स में और option D all of the above में। तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड राइट आंसर रहेगा option number D all of the above में। Next question,
Question number 17 आपके सामने, which statement is valid about computer program. Computer program के बारे में कौन सी स्टेटमेंट वैलिड है? Option number A, high level language must be converted into machine language to execute. Option B, high level language program are more efficient and faster to execute. Option C, It is more difficult to identify errors in high level language program than in low level language. Option D all of above. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड राइट आंसर रहेगा option number A, high level language must be converted into machine language to execute. उनको एग्जीक्यूट करने के लिए मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना ही पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने, by programmable machine we mean, programmable machine से आप क्या समझते हैं? Option A computers, option B modern television, option C washing machine and option D anything that can be set to perform different tasks with suitable programs. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number A computers. Next question, question number 19, which of the following is a secondary memory device. Secondary memory device आपने बताना है कौन सा है। Option A keyboard, option B disk, option C A L U arithmetic logic unit and option number D all of the above. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी डिस्क। तो आपने मुझे बताना है कि सेकेंडरी मेमोरी डिवाइसेस कौन-कौन से होते हैं। Next question, question number 20, the memory which is programmed at the time it is manufactured. Memory जो कि तभी प्रोग्राम की जाती है जब उसको मैन्युफैक्चर किया जाता है, उसके बाद आप उसको प्रोग्राम उसमें इंस्ट्रक्शन सेट नहीं कर सकते। कौन सी मेमोरी है? Option number A ROM, option B RAM, option C PROM and option D E PROM. तो क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा friends option number C PROM. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 21 ये रहा आपके सामने, one of the popular mass storage device is C D ROM. तो सभी जानते हैं कि सी डी रोम क्या है, एक पॉपुलर स्टोरेज डिवाइस है। तो आपने बताना है कि what does C D ROM stands for. C D ROM की फुल फॉर्म बतानी है। Option number A compactable read only memory, option B compact data read only memory, option C compactable disk read only memory and option number D compact disk read only memory. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number D compact disk read only memory. Question number 22 ये रहा आपके सामने, identify the true statement. True statement बतानी है आपने कौन सी है। Option A computers are 100% accurate but it can suffer from G I G O garbage in garbage out. Option B computers are reliable because they use electronic component which have very low failure rate. Option C computer is never tired and does not suffer from boredom and option D all of the above. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑल ऑफ अबव। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 23, Fortran is, Fortran क्या है? Option A file translation, option B format translation, option C formula translation and option D floppy translation. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number C formula translation. तो बता दूं फ्रेंड्स फॉरट्रैन एक साइंटिफिक लैंग्वेज है जो कि ऑब्वियसली एक फार्मूला ट्रांसलेशन।
है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 24, the programs which are as permanent as hardware and stored in ROM is known as option A hardware, option B software, option C firmware and option D ROM. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी फर्मवेयर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 25 and the last question of this lecture, which of the following memories must be refreshed many times per second? Option A static RAM, option B dynamic RAM and option C EEPROM and option D ROM. तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर रहेगा option number B dynamic RAM. तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज के 25 क्वेश्चंस हो गए कंप्लीट। आई होप आपने अच्छे से अटेम्प्ट किए होंगे। तो हाँ, अपना स्कोर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और यदि आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे लगे हों और पीडीएफ फाइल चाहिए तो हमारे Telegram channel HpStudyHub को ज्वाइन करें और वहाँ पर आपको, अ, पीडीएफ फाइल ईजिली मिल जाएगी। और फ्रेंड्स हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। धन्यवाद।